प्यारे विद्यार्थियों आज हम पढ़ेंगे निराला की काविगत विशेष्था हैं जिसके अंतरगत अपन मुख्य लेंगे भासा, अलंकार और चंद योजना को इन तीनों चीज़ों का अपन जिगर करेंगे कि इनके काविगत विशेष्था कैसी है और चंद योजना क्या है अलंकार योजना क्या है सबसे पहले हम लेते हैं भासा को भावपक्स और कलापक्स दोनों द्रिष्ठियों से हिंदी साहिती में चायाबाद का महत्पून योगदान है भावपक्स के सेत्र में चायाबाद ने हिंदी में अनेक विश्यों का समावेश किया और कलापक्स के सेत्र में नविन अलंकारों तथा नविन भासा सक्ति को जन्म दिया बलकि यू कहना चाहिए कि भासा को नौद उदात्य परदान कर उसे अधिक सक्षम समर्थ और संपन बनाया निराला का चायाबाद भासा के समस्त गुनों से संपन है चायाबादी भासा की प्रमुख विसेस्ता है कोमलता नव सब्दों की मधूरता योजना और प्रकरतिगत परतिकों की प्रचूरता भासा का लाक्षनिक प्रियोग संगीतात्मक्ता चित्रात्मक्ता और प्राचिन भासागत रूडियों के प्रति विद्रोः निराला की भ सबसे पहले हम लेंगे भासा की कोमलता। चायावादी कवियों ने भासा को कोमल बनाने का अत्यधिक प्रियास किया। और अपने इस प्रियास को सफल बनाने के लिए उन्होंने अंग्रेजी और बंगला की कविता पद्धतियों को अपनाया। स्वण समय कनक प्रवाद स्वपनिल मुस्कान आदी सब्दों का ग्रहन छायवादियों ने अंग्रेजी से किया और छल छल कुह किनी छलना आदी सब्द बंगाली से लिये गए हैं सबी छायवादी कवियों की भासा में कोमलता हैं दार्षनिक गहनता के कान निराला की भासा में यह गुण अपैक्साक्रत कम मिलता हैं किन्तु इसका अभाव नहीं हैं देखते हैं इनकी कविता कहते हैं यह कहां कनक कोरों के नीरों अस्रुकनों में भर मुस्कान विरह मिलन का एक साथ ही खिल पढ़ते वे भाव महान यह था इनकी भासा में कोमलता फिर आता है नविन सब्दों की मधूर योजना का जिक्रव परतेग छायावादी ने अपनी भासा में भाव अनुसारिन भावों के अनुसार बनाने के लिए नए-नए सब्दों की मधूर योजना की हैं नंददास की भाती पंत तो इस सेत्र में सब्दों के जड़िया कहे जा सकते हैं सब्दों के सुंदर पहचान का अद्भुत परीचे निराला की भासा में मिलता है इनकी सब्द विदान में भाव और विचार भी आत्मसाकार हो उठी हैं कहते हैं अली अलकों के तरल तमीर में किसकी तलोल लहर अज्यात जिसके गूड मर्म में निश्यल ससीसा सुख जोत्सनासी गात फिर इनों ने अपनी कविता में प्रकर्तिगर प्रतिकों को भी इस्थान दिया है और प्रचूर मात्रा में प्रतिकों का उपयोग किया है प्रकर्ति और छायावादी कव्यों की अविछिन सम्मंद है इनका छायावादी कव्यों में प्रकर्ति का प्रयोग इतने अधिक रूपों में हुआ है कि आलोचक छायावादी कव्यों को प्रकर्ति कव्यों को प्रकर्ति कव्यों को प्रकर्ति कव्यों को प्रकर्ति कव्यों उसी कुसलता से कलापक्स के सेतर में भी किया है। प्रकर्तिगत परतिकों के दवारा उन्होंने अपनी अभिवेंजना, सक्ति एवं भाव उत्पादक्ता परदार की है। अन्य छायावादी कव्यों की भाती निराला ने भी प्रकर्तिगत पर्तिकों का अपनी भासा में पर्चूरता से प्रयोग किया है। कहते हैं, वहाँ नैनों में कोमल प्रातः चंद्र जोसना की केवल गात रेनु छाये ही रहते पात मंद की बहती सदा बयार। यहां प्रात, चंद्र, जोसना और रेनु, क्रमस, इस्पूर्ती, सांती और सीतलता के परतिक हैं। इस परकार के प्राकरतिक परतिकों की सर्वत सफल योजना यहां मिलती हैं। फिर हम आते हैं भासा की लाक्षनिक तापर कि भासा में लाक्षनिक प्रियोग जो है वो निराला की कविता में किस परकार से हुआ भासा का लाक्षनिक प्रयोग च्छायावाद की विसेस्ता रही है युगीन परिस्तियों से प्रभावित होकर ही च्छायावादियों को लाक्षनिक प्रयोग की आवसिक्ता हुई निराला की भासा में लाक्षनिक प्रयोगों का प्राचार्यू मिलता है जैसे देखते हैं अपने बहती जाती साथ तुमारी इसमर्तियां कितनी दग्द चिंता के कितने हाहाकार यहां दग्द चिंता के हाहाकार और इसमर्तियां का बहना लाक्षनिक प्रयोग है निराला की कावे में लाक्षनिक प्रियोकों की निश्चे यही भरमार हैं, दार्षनिकता के अनेकस स्वतही लाक्षनिकता का विधान कर दिया हैं। कहीं कहीं वह बोजिल भी हो ठी हैं पर सरुटर ऐसा नहीं है। फिर आता हैं बासा के सित्र में अगला बिंदू संगीत आत्मक्ता चाय्यावादी कावे वास्तों में वैक्तिक अनुगूतियों का कावे है ऐसा होने के कारण ही इंका शारूप विदान गीत कावे परधान है आता उसमें संगीत आत्मक्ता की योजना सहज और स्ववाविक ही है संगीत आत्मक भासा का छायावादी कव्यों ने बहुलता से प्रियोग किया है। तुक के संगीत को उन्होंने बहिस्कृत सा कर दिया हैं और उसके इस्तान पर लई संगीत की प्रात्मिक्ता दी हैं। बल्कि निराला को तो लई संगीत का अविस्कार करता ही कहना चाहिए। चंदों की मुक्ति के बाद ही लई संगीत का विदान हुआ और नेचे ही निराला इसके प्रियोकता है। एक उदाहन यहां देखते हैं। प्रिये मुदित द्रग खोलो, जीवन प्रसुन वह व्रतहीन, खुल गया उसा नब के नवीन, धाराएं, जोती, सुरुभी, उर्भर, बहचली, चतुर्दिस, कर्मलीन, तुम भी निजक, तरुन तरग खोल, नव अरुन सह, खोलो। फिर इनकी भासा में चित्रात्मकता हैं। चायावादी कवियों में चित्र प्रस्तूत करने की अद्भूत शमता हैं। वे सब्दों के बल पर ही भाव चित्र प्रस्तूत करने में समर्थ हैं। और चित्रमयता चायावादी कवि की प्रमुख विसेस्ता के रूप में हमार सामने उबर कर सामने आई निराला की संध्या सुंद्री कविता में एक संध्या सुंद्री का यहां चित्र प्रस्तूत हैं क्या कह रहे हैं दीवस अवसान का समय मेग मैं आसमान से उतर रही हैं वह संध्या सुंद्री परीशी धीरे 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 तिमीर आंचल में चंचलता का नहीं कहीं आभास मधूर मधूर हैं दोनों उसके अधर किन्तू जरा गंभीर नहीं है उसमें हास विलास इन चित्रों के विदान उनकी अन्य कविताओं में भी हमें देखने को मिलता है फिर आता है कि निराला की कविता में रूडियों का विरोध परंपराओं और रूडियों का इन्हों ने विरोध किया है चायावाद का जर्म ही विद्रह की भूमी का पर हुआ था परिणाम स्वरुप चायावादी कवी और साहिते में विद्रह की भावना लेकर अवतिरुन हुए प्राचिन रूडियों से इन्हें न तो लगाओ था और नहीं उसके प्रतिक कुछ आस्ता थी भासा के विशे में उन्होंने विद्रहात्मत प्रवर्ति से काम लिया उन्होंने भासा को केवल भावा विव्यक्ति का साधन मान लिया इसलिए भावां की सहज एवपूर्ण अविवेक्ति के लिए व्याकरण के संबंद तोड़ दिये चंदों की पाईले उतार दी गई नए सब्द गढ़े तथा अपनाए चंदों का भाव और स्वर लई की तान पर चढ़ा कर कसा भी गया और घिस भी गया कहीं कहीं स्वर मात्रा में घटाओ बढ़ाओ भी आया निराला इस सित्र में अग्रनी है एसा करने का सुभारम उन्होंने ही वास्तों किया अतो उन्हें अनेक परकार के विरोधों का सामना करना पड़ा हम देखते हैं क्या कह रहे हैं वह वह आता दो टूक कलेजे का करता पस्त आता पत पर आता इस परकार भासा अनेक प्रगरती का अभी में ऐसे उदार्ण हमें देखने को मिलते हैं यहां निराला द्वंद में इस्तियों एवं दार्षनिक चेतनाओं का चितरन करते हैं यहां स्वबावत उनकी भासा दुरुख एवं बोजिल हो जाती है निराला की राम की सक्ति पुजा इसी प्रकार से जहां उनकी भासा का क्लिष्ट रूप हमें देखने को मिलता हैं वहां तत्सम सब्दों के अतिरिक समान पद्दती के भी दर्षन होते हैं रागव लागव रावन वारन गत युगम प्रहार उद्रित लंकापती मुर्धित कपिदल बल विस्तार अनिमेस राम निविशु जिद विद्य सर्भंग भाव दिव्यांग बद को दंड मुष्टी खर्म रुधिर रुधिर श्राव श्रावन प्रहार दुरु निवार विकल वानर दल बल मुर्षित सुग्रिव अगंद भीषन गवाक्ष गैदन वारित सोमित्र भलपती अंगनित मलरोध गर्जित पल्या प्रलय अब्धी सुब्ध हनुमंत केवल प्रबोत फिर भी कहना अनुप्यूक्त नहोगा कि इनलाल की सब्द योजना भाव अनुसार प्रशाद गुंख कि अभीव्यक्ति के लिए उन्होंने कोमल एवं सर्ल सब्दावली का प्रयोग किया है तो ओज गुण को व्यक्त करने के लिए सक्तिसाली और समायुक्त सब्दावली प्रयोग कि anderITH था अनाचार निश्चे ही निराला के कावे में कहीं भी उप्लब्द नहीं होता वर्णिवे से भाव और विचार के अनुसार ही निरालेक के भासा का सद्धूप्योग और व्यवहार किया गया है फिर आता है इनके कावे में अलंकार योजना मनुश्य में सौंद्री की भावना प्राकरतिक हैं वह जीवन के परतेग सेतर में सुंदर के स्रजन और आरूपन के लिए अनुवर्त रहता हैं दूसरों से भी सौंद्री की अपैक्षा करता हैं यही निम उनकी अभिवेक्ति पर भी चर्तार्थ होता है वह चाहता है उसकी वानी भी अधिकारिक सुषजित और परभावसाली हो अपनी इसी इच्छा की पूर्ति के लिए उसने कावी में अलंकारों का विधान किया हैं सामानतिय अलंकार को सौंद्री तो नहीं सुषिकारा जाता पर वे सौंद्री विधान में साहयक आउशिक होते हैं निराला के कावे में हमें अलग अलग परकार के अलंकार देखने को मिल जाएंगे हम जब सब्दालंकार के अतरिक निराला कावी में अर्थालंकारों का प्रियोग करते हैं अली अलकों के तलल तिमिरे में किसकी लेल लहर अज्यात किसके गूड मर्म में निश्चित ससीक सा मुख जोतना सा गात इन बंक्तियों में उपमा अलंकार हैं और प्रभावसमे का प्रधान्य हैं संदे अलंकार का भी इन्होंने सफल प्रियोग किया तुम किसी के चित की हैं कलिका तुम किसी के चित की हैं कलिमा या किसी कमनियता या किसी दुख हीन की हैं आह तूं या किसी तरु की तरुन अनित लता छायक वाद कावे में ध्वनी चित्रन का नाद व्यंजना में भी प्रयाप्त उदाहरन हमें देखने को मिलता है नराला के कावे में इन उदाहरनों का भाव या अभाव नहीं है नराला के कावे में छंद विधान एक समय था जब चंद कावे का अनिवारी अंग माना जाता था किन्तु आदुनी काल में चंद का महतो अस्विकार कर दिया गया निलाला तो यहां तक कहते हैं कि कावे का वास्तिक विकार चंदों के बंदन से मुक्त होकर होता है यह लिखते हैं मनुष्य की मुक्ती की तरह कविता की भी मुक्ती होती हैं मनुष्य की मुक्ती कर्मों के बंदन से छोटकारा पाना है और कविता की मुक्ती छंदों के सासन से अलग हो जाना है उसी तरह मुक्त मनुश्य कभी किसी तरह भी दूसरी के प्रतिकूल आचरन नहीं करता, इसके तमाम कारे और औरों को प्रसंद करने के लिए होते हैं, फिर भी सवतंत्र इसी तरह कविता का भी हाल है। मुक्त कावे कभी साहिती के लिए अनर्थकारी नहीं होता, किन्तों के साहिती में एक परकार की एक स्वाधिन चेतना फेलती हैं, जो साहिती के कल्यान की मूल संबेदना है। निलाला ने मुक्त चंदों का बड़ी सफलता से प्रियूग किया हैं, और हम देखते हैं यहां पर उनकी कविता में मुक्त चंद, फिर क्या पवन, उपवन, सन सरीता, गहन गिरी कानन, कुंज लता, पुंजों को पार कर पहुंचा जहां उसने की केली, कली, खिली, साथ। यहां पवन से लेकर कानन्त की अधिकतर एक हरे वर्गों वाली पंक्तियां एक सांस में पड़ी जा सकती हैं। या उलज-उलज कर आगे बढ़ना पड़ रहा हो और पहुंचा का आकार, तो जैसे सारी किरिया की समाप्ति पर अपैक्षित विराम इस्तल का या विराम इस्तल की सूचना देता हैं। यही स्वभाविक विशेष्टा हैं, स्वभाविक आरोह आरोह ही हैं, मुक्तचन की विशेष्टा। मुक्तचन के अतिरिक निराला ने तुकांत कवितायम भी लिखी, भारती जय विजय करे, कनक सश्षिक कमल धरे, लंका पद्तल सत दल, गरजित उर्मी सागर जल, धोता सुची चलन युबल, स्वत इस्तव कर बहु अर्थ भरे। हम यहां देखते हैं कि निराला भासा, वाने की भाव और विजार की अंत्रकवाटिका तो होती ही हैं, उसका सरंगार भी मानी जाती हैं, भाव और कलापक्स दोनों दृष्टियों से हिंदी साहित्य में छायाबाद का महतुपुन योगदान हैं, भाव के सेत्र में इन अलंकारों को तथा नविन भासा शक्ति को जनम दिया, बल्कि यूं कहना चाहिए कि भासा को नव उदात्ये परदान कर उसे अधिक सक्षम समथ एव संपन बनाया, निराला का छायाबाद भासा के समष्ट गुनों से संपन हैं, छायाबादी भासा की प्रमुक दिश्टा हैं कोमल नव सब्दों की परचूर योजना, परकरती, गत परतिकों की परचूरता, भासा का लाक्षिनिक प्रियोग, संगीत आत्मक्ता, चित्रात्मक्ता, प्राचिन भासा, गत रूडियों के परति विद्रो, निराला की भासा का विशलेशन भी इसी आधार पर किया गया है, प्यारी विद्यार्थियों, आज हम बस इतना ही पड़ेंगे, कल हम इसके आगे का टोपिक लेंगे, तब तक के लिए धन्यवादु